नमस्कार दोस्तों, वेलकम, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RAS junction पर। मैं हूं घनश्याम। काफ़ी दिनों के बाद में मैं ये लाइव क्लास आप सभी के साथ लेने जा रहा हूं और आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर हम बात करेंगे। पिछले कुछ दिनों से मेरे पास में काफ़ी मैसेज आप लोगों के आए हैं और ऐसे कई छात्र जो कि पहली बार RAS परीक्षा से जुड़ रहे हैं या फिर इसकी तैयारी के बारे में सोच रहे हैं, उनके कुछ प्रश्न थे जिनके जवाब मैं देना चाहता हूँ। तो एक बार फिर से शुरुआत हम कैसे करें उस मुद्दे पर हम चर्चा करेंगे। मैं अपना परिचय दे देता हूँ आप सभी को जो नए हैं। तो मैं घनश्याम शर्मा हूँ और दोस्तों मैंने जो है अभी तक तीन बार RAS का एग्ज़ाम दिया है। तीनों बार मैंने प्रीलिम्स क्लियर किया है और तीनों बार मैं मेंस में अपीयर हुआ हूँ। 2016 के एग्ज़ाम में मैं सात नंबर से मेंस का जो कट ऑफ है वो क्लियर नहीं कर पाया था और 2018 की परीक्षा में मैंने तीन सौ पैंसठ अंक मेंस में प्राप्त किए, लेकिन इंटरव्यू में मेरे केवल इकसठ नंबर होने की वजह से सात सौ तैंतीस मेरा रैंक रहा और कुछ एक सवा एक नंबर से मैं जो है फाइनल पोस्टिंग में नहीं जा पाया, मतलब मुझे कोई भी अलॉटमेंट नहीं हुआ था। इस बार मैं वापस से आपका जो 2021 का इंटरव्यू है उसमें अपीयर हो रहा हूँ। तो उम्मीद करते हैं कि इस बार परिणाम अच्छा रहे और सफलता मिल पाए। तो ये तो रही मेरी बात। अब हम आज के इस video पर बात कर लेते हैं कि ये video क्यों है और इन वीडियोस में हम क्या बात करने वाले हैं। तो दोस्तों मटेरियल तो आपके पास में आजकल खूब है, जो पोस्ट ट्रुथ एरा में हम जी रहे हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि खासकर कोविड नाइन्टीन के बाद आपके लिए मटेरियल की भरमार यूट्यूब पर हो चुकी है। लेकिन उससे पहले कुछ सवाल आपके मन में ज़रूर आते हैं जब भी आप एक बड़े एग्ज़ाम के लिए तैयार होना चाहते हैं या शुरुआत करना चाहते हैं, तो उन्हीं कुछ छोटे-छोटे प्रश्नों पर मैं बात करूंगा, ठीक है। तो हम बात करेंगे RAS 2023 को लेकर के हमारी क्या प्लानिंग होनी चाहिए और कैसे हमें आगे बढ़ना चाहिए। तो आपकी जो आगामी भर्ती आने वाली है 2023 में, उम्मीद है कि जल्दी ही इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि RAS के इंटरव्यू भी शुरू होने वाले हैं कुछ समय में। कई बच्चों का प्रश्न होगा कि इंटरव्यू कब हो रहे हैं, तो मैं बता देना चाहता हूं कि दिसंबर के एंड से लेकर के, क्योंकि पहले ये था कि नवंबर में इंटरव्यू शुरू हो सकते हैं, लेकिन अभी उसकी कोई संभावना नहीं है, क्योंकि असिस्टेंट प्रोफेसर के इंटरव्यूज़ अभी चल रहे हैं और कुछ बोर्ड मेंबर्स भी हो सकता है जो रिटायर होने वाले हैं तो उनकी जगह जो नए मेंबर्स आने वाले हैं उनको लेकर के थोड़ा समय इसमें लग सकता है। पर ये मान के चलिए कि जनवरी में आपके इंटरव्यूज़ हो जाएंगे, तो आप अपनी तैयारी में जुटे रहें। जो नए छात्र हैं उनके लिए मैं बताना चाहूँगा कि RAS 2023 की नई वैकेंसी भी आपकी फरवरी या मार्च तक संभावित है कि वैकेंसी आ जाएगी और उसके बाद में आपकी जो भी डेट्स होंगी उनके हिसाब से आपके एग्जाम्स होंगे। अब तीन प्रश्नों के मैं जवाब इस video में देने की कोशिश करूंगा, ठीक है, और तीसरे का जवाब जो है हम आगे विस्तार से बात करते रहेंगे। तो जो प्रश्न है वो है, सबसे पहला प्रश्न है क्यों, कि सर आखिरकार ऐसा क्या है जिसके लिए हमें इस RAS जैसे भारी भरकम परीक्षा की तैयारी करनी चाहिए। दूसरा जो प्रश्न फिर उसके बाद में आता है वो है कब, क्योंकि जब आपने ये तय कर लिया कि क्यों करें, ठीक है, मतलब करना है, ये जब तय हो जाता है तो उसके बाद कब शुरुआत करें या कैसे करें उस पर हम बात करेंगे, ठीक है। और फिर लास्ट में आता है कैसे, ठीक है। सो पहला वाई, दूसरा वेन और तीसरा हाउ, इन तीन चीजों पर हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिरकार हमें RAS की तैयारी क्यों करनी चाहिए। तो इसका सबसे पहला और सबसे जो बेसिक आंसर है वो ये है कि हम सभी लोग पढ़े लिखे हैं और पढ़े लिखे नौजवानों की जो सबसे पहली प्रायोरिटी रहती है वो होती है उनकी जॉब सिक्योरिटी, ठीक है। तो आप सभी पाना चाहते हैं रोजगार, और रोजगार की प्राप्ति के लिए आप कोई ना कोई तो रोजगार करना ही चाहेंगे और उसमें भी आप हमेशा बेहतर ढूंढना चाहेंगे। तो सबसे पहला जो आंसर होता है क्यों का, वो होता है रोजगार की प्राप्ति। हम में से हर कोई रोजगार प्राप्त करना चाहता है, हम में से हर कोई अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए वित्त जो है उसकी प्राप्ति करना चाहता है, और वो भी इस तरीके से कि जहाँ पर कार्य सुगम हो और अधिक से अधिक आपको मेहनताना मिल सके आपकी योग्यता के अनुसार। तो ग्रेजुएशन करने के बाद जो छात्र हैं वे अलग-अलग बहुत सी नौकरियाँ देखते हैं। फोर्थ ग्रेड की जो बहुत सी जॉब्स हैं जिनमें बिल्कुल निचला लेवल आ जाता है, चाहे वो चपरासी का पद हो या फिर उसके बाद में आपके कांस्टेबल से लेकर के और बहुत से पद जो बिल्कुल निचले स्तर पर माने जाते हैं, जो कि मूल इकाई माने जाते हैं हर एक विभाग के, चाहे वो पटवारी हो, फिर उसके बाद में क्लर्क जैसे जॉब आ जाते हैं, उसके बाद में आपको अधिकतर पद निरीक्षक के पद मिलते हैं, ठीक है, जिनके आगे आप ज़्यादातर ऑफिसर शब्द भी देखते हैं, इंस्पेक्टर और ऑफिसर इस तरह के पद। और फिर उसके बाद में सुपरविजन के पद आ जाते हैं जिनमें हम RAS जैसी परीक्षाओं की ओर बात करते हैं, ठीक है। तो ये एक क्रम है। अब आप चाहें तो सबसे निचली परीक्षा की भी बात कर सकते हैं। तो ये जो क्लर्क और निचले जो पद हैं उनके लिए तो बारहवीं के बाद ही तैयारियां शुरू हो जाती है, लेकिन ग्रेजुएशन के बाद जो सबसे बेहतर परीक्षा जिसको माना जाता है, खास करके राज्य स्तर पर, एक हमारे केंद्रीय स्तर पर अलग से नौकरियां होती है जो एसएससी और यूपीएससी के द्वारा आयोजित होती है, लेकिन एक कई छात्रों में रहता है कि वे अपने एरिया के भीतर ही, जहाँ के वे लोकल हैं और जिस राज्य से वे संबंधित है वहीं पर वो नौकरी करना चाहते हैं, तो उनके लिए आरपीएससी और जो हमारा राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग है इनके द्वारा बहुत सी वैकेंसीज निकाली जाती हैं। इनमें भी आरपीएससी को अधिकतर जो बड़े पदों की जिम्मेदारी है वो दी गई है। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज और जितने भी ग्रुप ए की सर्विसेज है वो, ग्रुप बी की सर्विसेज, और इसके अलावा जितने भी इंस्पेक्टर रिलेटेड पद हैं विभिन्न विभागों के अंदर, ठीक है, उन सभी को ये परीक्षा समाहित करती है। तो हर बार लगभग 35 से 40 पदों के लिए ये परीक्षा होती है और अलग-अलग विभागों के पदों को रैंक वाइज इसमें समायोजित किया जाता है और छात्रों को इसमें पोस्टिंग दी जाती है।
तो यही कारण है कि हमें क्यों करना चाहिए। तो पहला तो कि ये एक अच्छे वेतनमान को लेकर के धारण करने वाली जॉब है। अगर आप R S, R P S, R S C S और बाकी ग्रुप ए सेवाओं में जाते हैं तो वहाँ पर आपको अड़तालीस सौ से लेकर चौवन सौ ग्रेड पे, जो कि अप्रॉक्सीमेट दो साल बाद में आपको अस्सी हज़ार से एक लाख रुपए तक का वेतन देती है, जो कि एक अच्छी ज़िंदगी शहर में जीने के लिए सफिशिएंट मानी जाती है। वहाँ भी ये मान्य है। दूसरा, इनमें से कुछ ऐसे पद हैं जिन पदों को लेकर के आपको समाज में थोड़ी सी प्रतिष्ठा मिलती है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि अगर आप RAS हैं, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट हैं, तो आपको अपने परिवार, अपने समाज और अपने आसपास के जो सर्कल हैं जिनमें आप रहते हैं, जिन लोगों से आप इंटरेक्ट करते हैं, उनमें आपको सम्मान वहाँ पर मिलता है। वैसे तो आप जब अच्छा काम करते हैं तो हर जगह आपको सम्मान मिलता है, लेकिन इन पदों के ही साथ में कुछ सम्मान की बात जुड़ी हुई है और ये सम्मान दरअसल इन पदों से जुड़ी हुई शक्तियों की वजह से भी आता है। क्योंकि अगर आप डीएसपी बन जाते हैं आरपीएस के बाद में तो आपके पास में एक बहुत बड़े क्षेत्र में पुलिस अधिकारिता आ जाती है। आपको कानून की रक्षा करनी होती है और कानून के जो जो हमारे नियम है उनका पालन करवाना होता है। तो निश्चित रूप से आपको कुछ अधिकार भी दिए हुए हैं और उन अधिकारों से आप जानते हैं कि अक्सर जनता प्रभावित भी होती है और डरती भी है, ठीक है। इसी तरह से रेवेन्यू रिलेटेड मामलों में जो दीवानी मामले हैं उनमें आपके तहसीलदार और एसडीएम के पास कई पावर्स होती है। और जब हम बात एसडीएम जैसे पद की करते हैं तो वहाँ पर तो आप जानते हैं कि उनके अधीन सभी प्रकार के विभाग जो हैं वो कार्यरत होते हैं उस क्षेत्र विशेष में, तो वैसे ही वो सर्वे सर्वा उस क्षेत्र के हो जाते हैं राज्य सरकार से जुड़ी जो प्रशासनिक मशीनरी है उसके अंदर। तो उच्चस्थ अधिकारी होते हैं, जॉब की बेहतर सिक्योरिटी होती है और जब आप इसमें सिलेक्शन लेते हैं तो उसके बाद आप लाइमलाइट में आ जाते हैं लोगों के बीच में, क्योंकि अगर आप एक क्लर्क बनते हैं तो आपको आपके रिलेशंस में कुछ लोग ही जान पाते हैं, लेकिन जब आप एक उच्च पद पर जाते हैं तो आपका जो आ, आपकी जो जानकारी का क्षेत्र है, दायरा है, वो काफ़ी बढ़ जाता है। तो ये भी एक कारण है, ठीक है। कुछ और लोगों के लिए कुछ और भी कारण हो सकते हैं, लेकिन उन कारणों पर हम बात नहीं करेंगे, वो व्यक्तिगत स्तर पर बदलते रहते हैं। तो यहाँ पर ये क्यों शब्द का मुझे लगता है कि मैंने जवाब आपको दे दिया। उसके अलावा भी अगर आपका कोई डाउट हो तो आप मुझे प्रश्न पूछ सकते हैं, या फिर हमारा जो टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है वहाँ जा कर के आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं, वहाँ पर आप हमसे क्वेरी कर सकते हैं, कोई भी आपकी है तो वहाँ पर आपको उसका जवाब मिल जाएगा। अब यहाँ पर दूसरा प्रश्न आता है कि सर हम RAS की तैयारी कब से करना शुरू करें।
ये वैसे तो एक बहुत ही जो है वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, मतलब इसको आप सामान्य प्रश्न नहीं मान सकते कि हर व्यक्ति के लिए एक ही जैसा इसमें पैटर्न लागू हो जाए। ये सब आपकी क्षमता पर, आपके अध्ययन की जो वर्तमान स्थिति है, ठीक है, और आपकी जो आत्मविश्वास और आपका विलिंग है उस पर निर्भर करता है कि आप कितनी मेहनत कर सकते हैं और आप कितना जल्दी उन चीज़ों को कर सकते हैं। उसके आधार पर आपको तैयारी करनी चाहिए। पर चूंकि हम सभी जानते हैं कि जो न्यूनतम आपके RAS exam के लिए योग्यता है वो है आपके ग्रेजुएट होना, स्नातक होना इसमें बहुत ज़रूरी है। आपको अपना ग्रेजुएशन पूरा करना होता है और इसके साथ साथ आपको चाहिए होती है 21 वर्ष की न्यूनतम आयु। ये दोनों होने के बावजूद ही बाद में ही जो है आप इसकी तैयारी कर पाएंगे। तो आप किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक हो, ठीक है, और इसके साथ साथ आपने 21 वर्ष की आयु पूरी कर ली हो। स्नातक होने का तात्पर्य आप चाहे ये आर्ट्स के फील्ड में हो सकते हैं, कला के क्षेत्र में, आप चाहे तो वाणिज्य संकाय में हो सकते हैं, कॉमर्स में, या फिर आप विज्ञान संकाय में जो है साइंस फील्ड में, जैसे बीटेक कर सकते हैं आप, एमएससी, बीएससी कर सकते हैं, ठीक है, आपने बीसीए किया हो, इस तरह से आपने कोई भी बैचलर डिग्री ली हो, उसके बाद में आप इसके लिए अपीयर हो सकते हैं। हालांकि आप अपने अंतिम वर्ष में भी इस परीक्षा में अपीयर हो सकते हैं, लेकिन एग्जाम होने से पहले आपको जो भी इसकी जो न्यूनतम अनिवार्यता है योग्यता की, उनको पूरा करना होता है। इसके साथ 21 वर्ष की आयु भी प्रावधान है। तो 21 वर्ष की आयु का प्रावधान इसलिए रखा गया है क्योंकि अक्सर क्या होता है, अगर हम हमारे शिक्षा के स्कूली वर्ष जो हैं उनको देखें तो 18 वर्ष की आयु तक आप अपना 12वीं पास कर लेते हैं और 21 वर्ष के होते होते अगर आप कंटिन्यू हैं अपनी पढ़ाई में तो आपका ग्रेजुएशन भी हो जाता है और तब तक आप में एक समझदारी भी विकसित हो जाती है। आप अब आ, कोई टीनेजर ना होकर के एक युवा हो जाते हैं, आपको वोट देने का अधिकार हो जाता है और 21 वर्ष के आयु के बाद आप विवाह भी कर सकते हैं। तो ये सारे सरकार के कुछ नियम हैं, उन्हीं के आधार पे ये 21 वर्ष इसको रखा गया है। तो स्नातक और 21 वर्ष ये दोनों हैं। लेकिन फिर भी ये कहा जाता है कि चूंकि RAS परीक्षा लगभग 18 विषयों को अपने आप में समाहित करती है और छात्रों को इसकी जो तैयारी है उसके दौरान कठिन तीन चरणीय परीक्षा से गुजरना पड़ता है, तो उसे देखते हुए हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम अपनी तैयारी को काफ़ी पहले शुरू कर दें, ताकि समग्र रूप से बिना किसी बाधा के हम पहले ही अटेम्प्ट में, पहले ही प्रयास में अपनी परीक्षा को उत्तीर्ण कर सकें। क्योंकि जो रेशो यहाँ पर परीक्षा में रहता है, अगर उस पर आप नज़र डालेंगे तो पिछले वर्ष जो अपीयर होने वाले छात्रों की संख्या है वो थी तीन लाख छिहत्तर हजार, ठीक है, और टोटल जो हमारे पद हैं वो है एक हजार।
तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि कुल मिलाकर के एक पद पर आपके लगभग 400 के करीब छात्र जो है अपीयर होते हैं और उन 400 को धक्का देकर के आपको आगे बढ़ना होता है। इन्हीं तीन लाख छिहत्तर हजार में से लगभग बीस हजार के करीब छात्रों को मौका दिया गया मुख्य परीक्षा में बैठने का और इनमें से इक्कीस सौ छिहत्तर छात्रों को उत्तीर्ण किया गया है। तो हर बार आप देख सकते हैं पहली बार में 20 गुना छात्रों को, मतलब 20 हर पद में से 20 छात्रों को निकाल दिया गया। बचे हुए छात्रों में से फिर जो छात्र दो बीस हजार बचे उनमें से मात्र इक्कीस सौ छिहत्तर, मतलब दस, हर दस में से एक छात्र जो है उसी को सिलेक्शन दिया गया है। और अब इनमें से हर दो में से एक छात्र, मतलब एक बटा दो का आपका रेशो रहेगा फाइनली कि इन इक्कीस सौ छिहत्तर में से जो भी एक हजार अड़तीस छात्र हैं उनको यहाँ पर जो है नौकरी मिलने वाली, जो आधी इसकी संख्या है एक हजार अस्सी के करीब, एक हजार नब्बे के करीब हो गए, ठीक है, एक हजार अट्ठासी के करीब पद है। तो इक्कीस सौ छिहत्तर में से लगभग आधों को जो है यहाँ पर लगभग लगभग नौकरी मिलेगी। तो हर दो में से एक छात्र फाइनली यहाँ पर आने वाला है। तो ये कंपटीशन को देखते हुए और जो इसका सिलेबस है उसकी विविधता को देखते हुए ये चाहिए कि आप इसकी तैयारी काफी पहले से शुरू कर दें, क्योंकि अपने ग्रेजुएशन के दौरान आप केवल अपने विषय विशेष के बारे में पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको लगभग हर विषय पढ़ना पड़ता है। जो प्रमुख विषय हैं, अगर हम प्रीलिम्स परीक्षा की बात करें तो उनमें आपको राजस्थान की कला, संस्कृति, इतिहास, भूगोल और जो इकोनॉमी है उनके बारे में पढ़ना पड़ता है। इसी तरह से ये भारतीय स्तर पर भी आपको पढ़ना पड़ता है और वैश्विक स्तर पर भी आपको, जैसे कि विश्व का भूगोल आपको इसमें थोड़ा सा पढ़ना पड़ता है। फिर उसके बाद में आपको भारत की भी जो कला, संस्कृति, इतिहास, भारत का भूगोल, फिर इसके बाद में आपका पॉलिटी का पूरा पोर्शन आता है लगभग 25 प्रश्नों का, वो आपका पूरा कवर करना पड़ता है। भारत की राज व्यवस्था, राजस्थान की राज व्यवस्था के दोनों पोर्शंस को आपको कवर करना पड़ता है। यहाँ आपको मैथ्स एंड रीजनिंग के भी लगभग 20 के करीब क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और एक पूरा पोर्शन आपका 20 प्रश्नों का जो करंट अफेयर्स हैं, चाहे वो राज्य स्तरीय हो, चाहे वो राष्ट्रीय स्तरीय हो या अंतर्राष्ट्रीय स्तर के, उनसे जुड़े प्रश्न भी आते हैं। तो ये तो बात रही प्रीलिम्स की। तो प्रीलिम्स का भी सिलेबस काफ़ी लंबा चौड़ा है और आप केवल अपने सोच रहे हैं कि ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट से ही आप इस एग्जाम को क्लियर कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। तो एक बहुत लंबी तैयारी ये एग्जाम आपको मांगता है, क्योंकि बहुत लंबा चौड़ा सिलेबस है और वो तभी पूरा हो पाएगा जब आप लंबे समय से उसकी तैयारी कर रहे हो। इसी तरह मेंस की बात करें तो मेंस में फिर आपका दायरा बढ़ जाता है और आपको प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी साथ-साथ करते हुए चलना होता है। तो वहाँ पर भी आप देखेंगे कि कुछ नए सब्जेक्ट आपको देखने को मिलते हैं। सोशियोलॉजी हो, समाजशास्त्र के रूप में हम देखते हैं नया सब्जेक्ट। इसी तरह से आपके अकाउंट्स एंड ऑडिटिंग का सब्जेक्ट जुड़ जाता है, मैनेजमेंट का सब्जेक्ट जुड़ जाता है, आपके व्यवहार, ठीक है, जिसको हम साइकोलॉजी के नाम से जानते हैं, वो भी थोड़ा सा क्षेत्र इसमें जुड़ जाता है। आपको थोड़े कानून भी पढ़ने पड़ते हैं जो कि प्रचलित है वर्तमान समय में, कुछ भू अधिकार अधिनियम आपको पढ़ने पड़ते हैं, और हिंदी और इंग्लिश के भी आपके यहाँ पर बहुत ज़्यादा मतलब महत्व माना जाता है। लगभग 25% जो है भाग आपके मुख्य परीक्षा में हिंदी और इंग्लिश भाषा कवर करती है। तो भाषा का ज्ञान भी आपको होना चाहिए, लेखन भी आपकी बढ़िया होना चाहिए, और फिर इसमें आपको उत्तर लेखन की भी प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो ये सारी चीज़ें मिला करके एक बहुत लंबा समय लेती है। तो बेहतर तो यही होगा कि आप जब अपना बारहवीं कक्षा पास कर लेवें तो उसके बाद ही आप ये मन बना लें अपना, अगर आपको तैयारी करनी हो कि मुझे इस परीक्षा की तैयारी अब शुरू करनी है। ठीक है, तो दूसरा प्रश्न कि कब हम तैयारी करें, तो बारहवीं से आप कर सकते हैं, और जो छात्र बारहवीं में चूक गए हैं और अब ग्रेजुएशन भी कर चुके हैं तो उनके लिए तो जब कभी अपना चाहे तभी से तैयारी शुरू कर दें, वो बेहतर है। लेकिन फिर भी परीक्षा से पहले लगभग डेढ़ से दो साल की एक अच्छी तैयारी जो है इसमें अनिवार्य है, माना, मान सकते हैं आप। अनिवार्य इसलिए क्योंकि केवल प्रीलिम्स पास कर लेना या केवल मेंस पास कर लेना इसमें सफलता नहीं है। अगर आपका फाइनल लिस्ट में सिलेक्शन नहीं है तो आपको फिर से जीरो से ही शुरुआत करनी पड़ेगी। और ऐसा भी देखा गया है खास करके 2020 की परीक्षा में कि ऐसे कई छात्र थे जिन्होंने लगातार पिछले तीन-तीन एग्जाम में इंटरव्यूज दिए हैं, लेकिन इस बार वो मेंस क्वालिफाई नहीं कर पाए। उसके कारण जो भी रहे हों, चाहे वो सिलेबस चेंज होना रहा या फिर एक आंदोलन जो पिछली बार चलता रहा वो रहा हो, कुछ भी हो, लेकिन ऐसा भी होता है कि कई ऐसे छात्र जो लंबे समय से इस परीक्षा में पास होते आ रहे हैं, वे भी अंतिम जो इंटरव्यू के लिए जो आपके चयन हुए हैं उनमें जगह नहीं बना पाए। तो ये सब चीज़ें होती रहती है, तो बहुत अनिश्चितता भरा एग्जाम है, इसलिए तैयारी आपकी लंबे समय से चलती रहे। क्योंकि जैसा मैं इसका, इसका कारण मैं आपको बताऊं तो मैं अपनी बात करूं तो 2016, 2018 और 2020 के अगर आप मेरे मार्क्स की तरफ देखेंगे तो अगर प्रीलिम्स की मैं बात करूं तो प्रीलिम्स में जहां 2016 में आपके 79 कट ऑफ गई थी जनरल की, और मेरा स्कोर था यहाँ पर 79.78, ठीक है, तो मतलब मैं 0.78 नंबर से ही मैंने एग्जाम पास किया था। तो मतलब एक बॉर्डर लाइन से मैं बाहर निकला, क्योंकि बिल्कुल इनिशिएटिव था, शुरुआत था और जॉब में थे, कई चीज़ें थी, तो उनकी वजह से बस केवल पास किया। कोई नहीं पूछता आपने कितने मार्क्स लिए, ये देखा जाता है कि आपने पास किया नहीं किया। 2016 में जब 76 कट ऑफ गई तब भी मेरे लगभग 78.16 के करीब मार्क्स आए थे, ठीक है, तो यहाँ पर भी मैंने केवल दो नंबर से पास किया था।
लेकिन जब 2-3 साल लगातार तैयारी मैं करता रहा तो इस बार जब 2020 में मैंने परीक्षा दी तो मेरा स्कोर 107 नंबर के करीब था, ठीक है, जबकि कट ऑफ 84 के करीब रही। तो यहाँ से क्या होता था कि आपका जो अनुभव है वो लंबे समय तक जब चलता रहता है तो वो आपको क्या करता है, एक आइडिया दे देता है कि आपको किस पैटर्न में पढ़ना है, किन चीज़ों को एक्सक्लूड करना है, किन चीज़ों को इंक्लूड करना है। तो जो लंबा समय आपने लगातार दिया, वो लंबा समय जो है आपके नंबर ऑटोमेटिकली इंक्रीज करता चला जाता है। जैसे 2016 में मैं अगर मेरी बात करूं तो मेरा जो मेंस का स्कोर था वो 320 था। 2018 में यही स्कोर बढ़कर के 365 हो गया और 2020 में ये क्या रहेगा ये तो अभी तक एक सवाल ही है जिसका ना तो मुझे जवाब है मेरे पास है ना किसी और के पास, वो तो आरपीएससी बताएगा इंटरव्यू के बाद में। लेकिन इस तरह से आप देख सकते हैं कि समय के साथ में आप और परिपक्व होते जाते हैं और आपके नंबर्स जो है बढ़ते जाते हैं। लेकिन अगर आप यही काम, जैसा कि मैं जो पिछले 2016 से लेकर के जो 17, 18, 19, 20, 21, 22 इतने सालों में कर पाया हूं, वो अगर आप अपनी ग्रेजुएशन के साथ ही करना शुरू कर दें तो परीक्षा से पहले आप इसके लिए बहुत अच्छी तरह से तैयार हो सकते हैं, ठीक है। अब बारी आती है आपके अगले प्रश्न की, और वो प्रश्न है कि सर इसकी तैयारी कैसे करें। इसको लेकर भी आपको बहुत सी वीडियोस अवेलेबल हैं, आप देखेंगे कि हर कोई आपको इस बारे में जानकारी दे रहा है कि आप ये कोर्स ज्वाइन कीजिए, आप वो कोर्स ज्वाइन कीजिए, आप ये कीजिए। लेकिन दोस्तों जो सबसे पहली और सबसे मूलभूत बात है वो है पढ़ाई। किसी भी परीक्षा की तैयारी के लिए आपको जो सबसे ज़्यादा करना है काम वो है पढ़ने का। हमें से ज़्यादातर छात्रों के प्रश्न होते हैं, सर टेस्ट सीरीज कब दें, किस तरह से दें, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कैसे करें। मैं एक बहुत ही सिंपल सी बात आप सभी को बताना चाहूँगा कि आरपीएससी जो RAS परीक्षा में मुख्य परीक्षा का पैटर्न रखती है, वहां पर आपको कोई बहुत से एनालिटिकल प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। आपको एक सिलेबस दिया हुआ है जो कि बिल्कुल सेलेक्टेड सिलेबस है, और उस सिलेबस में जिन टॉपिक्स को चुना गया है उन्हीं टॉपिक्स के इर्द गिर्द आपको स्ट्रेट प्रश्न पूछे जाते हैं। इस चीज का प्रूफ सबसे बड़ा है आपका पिछले साल का पेपर। आप एक बार मेंस परीक्षा के पेपर उठा करके देखें तो वहां पर आप देखेंगे कि ज्यादातर प्रश्न जो हैं वे आपके जो नए जोड़े गए टॉपिक्स थे उनमें से स्ट्रेट पूछे गए थे, उन शब्दों पर जो शब्द उस सिलेबस में सम्मिलित किए गए। तो अगर आपने उसकी बेसिक तैयारी ढंग से कर ली और वो चीजें आपके दिमाग में है और आपने सभी प्रश्नों के उत्तर परीक्षा में लिख दिए, तो आप मान के चलिए कि आप अपना स्कोर काफी बेहतर कर पाते हैं। क्योंकि क्या होता है कि हम कुछ विषयों पर तो बहुत ज़्यादा मदद मेहनत कर लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे छोटे-छोटे विषय जिनको हम सोचते हैं कि ये तो 20 नंबर का है या ये तो 15 नंबर का है, और उनको जब हम छोड़ देते हैं तो बाद में हमारे स्कोर पर काफ़ी जो है नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। क्योंकि ये जो छोटे-छोटे सब्जेक्ट्स हैं ये खास करके आपको अच्छा स्कोर जैसे 20 में से 15 नंबर तक भी आपको दिला सकते हैं, लेकिन जो बड़े सब्जेक्ट्स हैं जो कि वास्ट हैं और जिनका कोई एक डेफिनेट आंसर नहीं होता है, वहाँ पर क्या है कि फिर आप डिपेंड करते हैं कि आपके जो भी एग्जामिनर हैं, जो आपकी कॉपीज़ को चेक कर रहे हैं, उनको आपका उत्तर कैसा लगा, उस पर यह काफ़ी कुछ निर्भर करता है। क्योंकि जो हमारे सामान्य विषय हैं जैसे कि इतिहास, राजनीति विज्ञान, इनकी समझ लगभग लगभग प्रोफेसर्स के पास में काफ़ी ज़्यादा होती है। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें लॉ और बाकी इस तरह के सब्जेक्ट्स की, तो उनके उनमें स्कोप काफ़ी कम होता है कि आपके जो आंसर्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा टीका टिप्पणी की जा सके या नंबर आपके ऊपर नीचे किए जा सके। तो अगर आप एक डेफिनेट आंसर लिखते हैं तो आप उस, उसमें बहुत अच्छे जो है नंबर्स वहाँ पर ले पाते हैं। तो इसीलिए आपको उन सभी टॉपिक्स को आ, साथ के साथ करते हुए चलना होता है। तो ये मैंने कुछ बात की आपसे, क्यों आपको इस एग्ज़ाम की तैयारी करनी चाहिए, कब आपको तैयारी करनी चाहिए, और ये जो कैसे वाला जो बिंदु है इस पर अगली कक्षा में हम बात करेंगे। तो अगली कक्षा में मैं इसका सिलेबस आपके पास लेकर आऊँगा। पहले हम RAS प्रीलिम्स का सिलेबस लेंगे और प्रीलिम्स के सिलेबस पर विस्तार से चर्चा करेंगे कि ये सिलेबस किस तरह से चयनित किया गया है और इस सिलेबस से आप कैसे पार पा सकते हैं। उसके बाद हम उससे रिलेटेड जितने भी बुक्स हैं उन पर चर्चा करेंगे, जिनका आप यूज़ कर सकते हैं एज ए रेफरेंस बुक। और मान के चलिए कि ये सारा मटेरियल आपके पास ही अवेलेबल है, बस आपको ढूंढने की ज़रूरत है। और कौन सा वो सबसे बेहतर तरीका है जो आपकी प्रीलिम्स में सफलता को बिल्कुल सुनिश्चित कर देगा कि आप निश्चिंत होकर के ये कह सकते हैं कि इस बार मैं निश्चित रूप से सफल होऊंगा, वो भी मैं आपको बताने का प्रयास वहां पर करूंगा। फिर हम मेंस की तैयारी पर आएंगे कि मेंस का सिलेबस क्या है और मेंस के सिलेबस में कौन-कौन सी ऐसी बुक्स हैं जहां से आप मटेरियल ले सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज की एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो, एक सेशन जिसमें हमने ये बात की कि कैसे आपको RAS परीक्षा के लिए शुरुआत करनी चाहिए। बिगिनर्स के लिए मैंने ये बात की है। और भी अगर आप कोई वीडियो चाहते हैं तो वो आप कमेंट करके मुझे बताएं ताकि मैं उन पर भी आपको विस्तार से जानकारी दे सकूं। आप हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। हमारी एक एप्लीकेशन भी है RAS junction के नाम से, तो वहाँ पर भी कुछ आपके असिस्टेंस के लिए मैंने मटेरियल उपलब्ध करवा रखा है, तो आप वहाँ जा सकते हैं। और जैसे कि करंट अफेयर्स हो गए, कुछ Test Series और ये सब चीज़ें हैं, तो आप ज़रूर उनको देखें एक बार, और अगर आपको लगता है कि आपकी तैयारी में वो हेल्पफुल है तो आप उनका लाभ जरूर उठाएं। चलिए, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और बने रहें इसी तरह। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।